Hello Friends, Welcome to Discerning प्रतापगर उत्रप्रदेश दोस्तो प्रदेश में परिशदी प्रात्मिक युँँच प्रात्मिक विद्याले खुलने का साशन ने आदेश दे दिया है जी हां दोस्तो उत्रप्रदेश सरकार ने बेसिक शिक्षा परिशद के नियंत्रनाधीन इन जो भी परिश्यदी प्रात्मिक ये मुझ प्रात्मिक विद्याले हैं, उनको खुलने का आदेश दे दिया है, जहां एक और कक्षा 6-8 तक के विद्याले फर्वरी यानि 10 फर्वरी से दोस्तो ओपन होंगे, वहीं पे कक्षा 1-5 तक के विद्याले एक मार्स से खुलने है इससे पहले प्रदेश सरकार ने दोस्तो एस ओपी स्टेंडर ऑपरेटिंग प्रसीजर दोस्तो जारी कर दिया है, इनहीं दिशा निर्देशों के अनुरूप विद्याले में बच्चों के लिए सेक्षिक वातवरण के सर्जन और उन्हें कोविड-19 संक्रमार से बचानी ह समस्त हेड मास्टर को दोस्तो आवश्यक करने होंगे, पर तेक हेड मास्टर का ये दाइत होगा कि बच्चे जो भी संबंधित विद्याले में नमांकित हैं, जो भी बच्चे पंजीकरित हैं, उनके अभिवावकों से एक सहमत ले ले, तो ही बच्चों को स्कूल आने दिय जाएं, क्योंकि ये गारजियन की अभिवावक की जिम्मेवदारी बनती है, कि वे अपने बच्चे को उनके जीवन की सुरक्षा के लिए वो उन्हें आनलाइन मौट से पढ़वाएं या विद्याले भेजें, तो हेड मास्टर को सहमती पत्र अभिवावक से दोस्तों ले पहले एक समय ऐसा था, जब बच्चे को रेगुलर आने पे इंस्पायर किया जाता था, प्रोसाहन दिया जाता था, अब ऐसा नहीं करना है, नियम दोस्तों बदल रहा है, क्योंकि नियम एक वैश्विक महामारी के संगत दोस्तों बनाया जा रहा है, जिसमें बच्चों का स्वास्त पच्चों का जीवन दोस्तों सुरच्छित रह सके तो आते हैं देखते हैं कि उत्तर प्रदेश सरकार ने समस्त परशदी विद्यालियों में जो भी विद्याले की कमान सभाने हैं स्कूल के लीडर्स हेड मास्टर्स के लिए क्या दिशा नर्देश S.O.P. दोस्तो आप देख सकते हैं पत्र जारी हो रहा है प्रेशक है सिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश सेवा में जिला अधिकारी समस्त जनपत उत्तर प्रदेश पत्रांग सिक्षा निदेशक बेसिक 77448-61-2020-21 दीनांग 6 जनवरी 2021 कैस विशयक कोविड संक्रमन 19 के के संबंदों महोद उपर युक्त विशयक बेसिक शिक्षा नभाग 5 के शास्तना देश संक्या 56-68-5-2021 दीनांग 5 फरवरी 2021 का संदर ब्रहन करने का कस्ट करें जिसके दोराब बेसिक शिक्षा विभाग के अंतरगत कक्षा 6 से कक्षा 8 के बच्चों के विद्याले कार दीनांग 10 फरवरी 2021 के से वा कक्षा 1-5 तक के बच्चों है तो सिक्षनकार दीनांग 1 मार 2021 के से प्रारंब करने का नियर्णे लिया गया है ततकरम में परशदी यों निजी विद्यालियों की कक्षाओं के पुना संचालन सुनिश्चित कराये जाने हैं तो अब दोस्तों आते हैं देखते हैं कि ये पत्र किनके सूचनार्थ युम आवस्यक कारवाही है तो प्रेशित है नीचे से अगर हम शुरू करेंगे तो पुखंड शिक्षा अधिकारी समस्त विकास कंड उत्तर प्रदेश वित्ययों लेखा अधिकारी बेसिक शिक्षा समस्त जन्पद उत्तर प्रदेश जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी समस्त जन्पद उत्तर प्रदेश मंडली सहयक शिक्षा निदेशक बेसिक समस्त मंडल सची उत्तर प्रदेश, मुक्ष चिक्स अधिकारी समस्तर जन्पाद उत्तर प्रदेश, निदेशक राज सेक्षिक अनुस्तोंधान वे पर सिचाण परचथ。 अब आते हैं दोस्तों वो उन बातों पे ध्यान देते हैं जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने जा रहे हैं क्योंकि विद्याले जब खुलेंगे तो एक प्रकारक से आपकी जिम्मेदारी बढ़ जाएगी कई प्रिस्ट भूम के बच्चे आएंगे कई परिवार के बच्चे आएंगे ऐसी हिस्तिती में आपके लिए आवश्चक हो जाता है कि विभिन प्रिस्ट भूम के बच्चों के बीच में आप सामनज़स कैसे बनाएं कक्षा कक्षों में बच्चों को कैसे बैठाएं साब सफाई की विवस्था कैसे सुनिशित करें मध्यान भोजन जो योजना सरकार की चल रही है बच्चों के पोशन अस्तर के सुधार है तो बच्चों के नामांकन को सुनिशित करने के लिए बच्चों की विद्याले में उपस्थती को सुनिश्रित करने के लिए अब जो पूर प्रिशलित जो योजनाय है और वर्तमान वैश्विक महामारी है उससे संबंधित जो चुनोतियां है उससे संबंधित जो SOP है उसके बीच में आपको दोस्तों सामनाजस करना है एक प्रक बेसिक शिक्षा के अंतरगत विद्यालियों को पुना खोले जाने के संबंध में निर्देश भारस सरकार के आदेश दिरांग 30 सितंबर 2020 में निर्धारित मानक संचालन प्रक्रिया SOP का पालन करते हुए बेसिक शिक्षा के अंतरगत विद्यालियों को पुना खोले जाने के संबंद में निर्देश निम्नुत हैं. पहली बात यहां क्या हो रही है? कि प्रदेश के समस्त परिषदी निजी विद्यालियों के उच्छ परात्मिक अस्तर कक्षा 6-8 की कक्षाओं को दिनांग 10 परविद 2,021 से तथा प्रात्मिक अस्तर कक्षा एक से पांच की कक्षाओं को दिनांक एक मार से संचालित किया जाएगा। दूसरा, इस्कूल सिक्षा और साचरता विभाग, सिक्षा मंतराले भारत सरकार, द्वारे निर्गत मानक संचालन प्रक्रिया, जिस पर लागू हो कि आधार पर विद्यालियों को पुना खोलने हैं तो स्वास्तियों सुरच्छा समंधी साउधानी बरतने के लिए दिशा निर्देशों का पालन किया जाए। अब पहला पॉइंट यहां पर आ रहा है विद्यालियों खोलने के पहले द्यारी करनी है आपको। विद्याले केंपस यहां सभी कक्षाओं की फरनीचर उपकरन, स्टेशनरी भंडार कक्ष, पानी की टंकी किचन, वाश रूम, प्रियोक्षाला लाइबरेडियाद की सफाई यहां वी संक्रमित कराया जाना सुरिशित कराया जाए। पहला पॉइंट विद्याले में हाथ की सफाई की सुविधा क्रियाशेल करना है, डिस्ट्रल थर्मामीटर सेनेटाइजर साबुन आदिकी व्योस्ता सुरिशित करना है, विद्याले की परिवहन व्योस्ता आरम किया जाने के पहले सेनेटाइजिशन सुरिशित करना है, हि उसका यहां आप उपयोग कर सकते हैं आगे चलते हैं टास्क टीम का गठन करना पहला बिंदु है विद्याले में आकस्मिक सुरच्छात्मक संबंधी तैयारी के लिए विद्याले प्रबंध समितियों सिक्षक उत्तरदाई होंगे कोई भी एमर्जंसी घटना अगर विद्य गाइडलाइन्स के अंसवार शात्र शात्राओं के बीच कम से कम 6 फिट की दूरी के साथ बैठने की विवस्ता की जाए यह विद्याले में एक सीट का बेंच डेस्क हो तो इसे भी 6 फिट की दूरी पर बैठने की विवस्ता की जाए इसी प्रकार सिक्षक को स्टाफ रूम कार्यले आगत कक्ष में भी 6 फिट की दूरी पर बैठने की व्योस्ता से चिन्त की जाए विद्याले के प्रवेश से उम निकास द्वार को भी विविन कक्षाओं के अनुसार क्रमवार समय आबंटित करते हुए आने उम जाने के लिए चिन्त की जाए आगे चलते हैं दोस्तों विद्याले के सभी गेट को आगमन युम प्रस्थान के समय खुला रखा जाए ताकि एक जगहां भी एकत रितना हो जहां तक संबहो पब्लिक एड्रेस सिस्टम का उपयोग अभिवावक विद्यार्थी के लिए सुनिशित किया जाए प्राथ्मिक विद्याले के वर्ग कक्ष बाहरी नोटिस बोर्ड दिवाल आदि पर सामाजिक दूरी का पालन करने मास्क लगाने सेनेटाइजेशन हां सफाई यत्र तत्र थोकने से प्रदिबंद के संबन्द में मुद्रित पोस्टर का प्रदर्शन किया जाए दोस्तों यहां पे कहने का मतलब यह है कि बच्चों के बीच में एक प्रकार का जागरुकता हो पच्चे बीमारी के प्रती उदासीन नहों निश्क्री नहों पूरी कोशिश करें कि सचित्र जो माध्यमों के माध्यम से चित्रों के माध्यम से पोस्टर्स के माध्यम से उन प्रतेक कक्षा में जो छात्रों की कुल छमता है उस कैपसिटी की 50% उपस्थिती पहले दिन रहनी चाहिए तब शेस 50% की उपस्थिती दूसरे दिन रहे इस प्रकार किसी भी कारे दिवस पर किसी भी कक्षा में कुल छमता का 50% से अधिक उपस्थिती नहीं रहेगी विद्याले में कक्षाओं का संचालन निमने शेडियूल के अंसवार किया जाएगा प्राइमरी लेबल पे अगर हम बात करें प्राथमिक अस्तर पे यानि कक्षा 1 से 5 तक सोम वार वा ब्रहस्पतिवार यानि गुर्वार को कक्षा 1 और 5 को बुलाना है मंगल वार वा शुक्रवार को कक्षा 2 और 4 को बुद्ध वार वा श्रनिवार को कक्षा 3 को देखिए दोस्तों यहाँ पे weekly जो days हैं उसमें दो-दो दिन सब को दे दिया गया हर कक्षाओं को दे दिया गया जहां सोमवार और ब्रस्वतिवार को कक्षा एक और पाच को आपको बुलाना है वे मंगलवार और सुक्रवार को दो और चार को बुलाना है बुद्वार और सुक्रवार को कक्षा एक और को बुलाना है विद्याले की जिन कक्षाओं में विद्याठ्चियों की संख्या अधिक है वहाँ पर दो-दो पालियों में कक्षाएं संचालित की जैंगी इस सम्मंद में निर्ण अस्थानी परिस्थितियों को देखते हुए हेड मास्टर यों विद्याले प्रबंध समित द्वारा लिया जाएगा जिन विद्यालियों में नामांकन अधिक है उन्हें दो पाली में संचालित किया जाए कहीं कहीं पर बहुत बच्चे हैं धाई 300 से ज़्यादा बच्चे हैं उसे आप दो शिफ्ट में चला सकते हैं तो आप प्रते एक शिफ्ट के समय को परिस्थित के अनकूल कम किया जा सकता है यदि कक्षा कच्च का साइज छोटा हो तो कंप्यूटर रूम लाइबरेरी प्रियोक्षाला अधिका भी उपयोग बैठने योंग 6 पिट की दूरी का पालन करते हुए उपयोग किया जा सकता है आगे चलते हैं दोस्तों विद्याले अस्तर पर होने वाले आयोजन बैठक के सम्मन में विद्याले को ऐसे आयोजन से बचना चाहिए जहां भावतिक दूरी का पालन करना संबवना हो समारोह, तेवहार, खेल, कूदाज के आयोजन से विद्याले को बचना चाहिए आगे चलते हैं विद्यार्थी के कक्षाओं में ही अलग-अलग किया जा सकता है जिससे की भोतिक दूरी का पालन किया जा सकता है जैसे एसेंबली के समें, प्रेयर के समें सारे बच्चों की गैधरिंग required होती थी अब ऐसा नहीं करेंगी कक्षाओं में ही बच्चों को systematically आप खड़े करके हर कक्षा में आप assembly और प्रेयर को कर सकते हैं कक्षा में एक नामांकन के समय केवल अभिवावक को ही रखा जाए बच्चों को अभिवावक के साथ आने से मुगत रखा जाए माता-पिता अभिवावक से सहमत ही चातर शात्राओं के विद्यार्थी उपस्थे के पहले माता-पिता अभिवावक से अनिवार रूप से सहमत लिया जाए जिसका प्रारूप दोस्तों हम बाद में जिक्र करेंगे यदि विद्यार्थी परिवार की सहमत से ही घर पे अध्यन करना चाहता तो उन्हें अनुमत दी जाए ऐसे सभी विद्यार्थियों के अध्यन संबंधी प्रगत का योजनाबद तरीके से अनस्वरण की व्योस्ता की जाए चिकिस्ता सुविधा की उपलब्धता सुनिशित करना विद्याले या उसकी नजदीक अस्तल पर स्वास्त करमी नर्स डाक्टर काउंसलर की उपलब्धता सुनिशित की जाए शात्रों के शारीरी कि वाश्ट क्युआ स्दिव को कॉरोड़ा पॉजीट कीया जाता है तो उसे विद्याले में तद्काल आईसavour किया जाने तक मास्क फेस कवर सुनिशित किया जाए वो अच्छातर शात्राओं की पॉजिटिव रिपोर्ट होने की संदिग्द अवस्था में प्रोटोकाल के नस्वार करवही की जाएगी हेड मास्टर दोरा बच्छों के अभिवावक तहां निकटर साले को तत्काल सुचित किया जाएगा तहां डाक्टर के प्रामर्स के नस्वार करवही की जाएगी विद्याले में उपस्थिति यो मावकास समंधी नीद को पुनरभाशित किया जाए दोस्तों यहां पे बहुत बड़ी बात हो रही है यहां पे फिर से प्रिजन्स और लीव के समंध में डिफाइन किया जा रहा है पुनरभाशित किया जा रहा है अधिकतम उपस्थिति के लिए पहले पुरुसकार दिया जाता था मांदे दिया जाता था इंसेंटिव दिया जाता था रिवार्ड दिया जाता था अब इसे हतोसाहित करना है अकादमिक केलेंडर को सभी कक्षाओं से समंधित परिक्षा के लिए योजना बद्ध किया जाए सूचना संकलन सभी छात्र अविवावक मातापिता से उनके स्वास्त सम्मधि इस्ति अध्यतन यात्रा अंतर राज्जी अंतर राश्टी से सम्मधित स्वागोशना पत्र लिया जाए विद्याले खोलने के बाद भी आपको तैयारी करनी है कैमपस एवं आसपास के छित्र में नीमी स्वास्त एवं सफाई के परवेक्षाओं की विवस्ता की जाए विद्याले की परिशर की प्रदिन सफाय की जाए विद्याले की सफाय वेवस्ता में विद्यार्थियों को कदाप हिना लगाया जाए ये बड़ी बात है स्कूल की साफ सफाय में बच्चों को आप बिल्कुल इन्वॉल्म न करें परिया वर्णी सफाय प्रक्रिया का पालन करते हुए अबसिस्ट पदार्थों के निस्तारण पे जल एवं जल निकास का समचित प्रबंधन सुनिशित किया जाए सामानता चुए जाने वाले तल जैसे दर्वाजे की कुंडी, डेश्ट बोड, डेस्टर, बेंच डेस्क, आदकी निरंतर सफायों में सेनिटाइजेशन सुनिशित किया जाए सभी अधिगम स्रिक्षान सामगरी का भी सेनिटाइजेशन किया जाए कचरा का निस्तारान डस्ट बिन में किया जा, यतर ततर फेकने से बचना चाहिए डस्ट बिन साफ हम पूरी तरह ढखा होना चाहिए, हम उची जगा पर रखा होना चाहिए हाँ सफाई के अस्तल पर साबुन हम साप पानी की उपलबधता होनी चाहिए साप पीने का पानी की उपलब्धता सुनिश्चित करने के साथ ही विद्यार्थियों को घर से पानी की बोतल लाने है तो प्रोसाहित किया जाए विद्यालियों में संचालिक पुस्तकाले में भी 6 फिट की दूरी का पालन करते हुए बच्चों की उपस्तिती निर्धार्त की जाए छात्र शात्राओं के सुरच्छे ठेराओ की वे उस्ताव सभी विद्यार्तियों में विद्याले के सिक्षक उमकर्मी जो कार पर आएंगे उन्हें नीमित रूप से मास्क पहनने का नर्धेश दिया जाए विशेयसकर उस समय जब एक लास में हों या समू में कोई कार कर रहे हैं या पुस्तकाले में अध्यन कर रहे हों बच्चों को परस्पर एक दूसरे का मास्क अदला बंदी नहीं करने का नर्दिश दिया जाए। जहां तक संबह हो विद्याले दौरा संपर्ग वहीन उपस्थती पद्दत ऑनलाइन उपस्थती प्रक्रिय को अपनाया जाए। सभी बच्चों को नाख, आख, कान, मुह, आधी, छोने से बचने, उमकप, सर्दी, बुखार, आधी के बारे में जायनकारदी दी जाए या तर-तर-तर थोकने से प्रतिबंदित किया जाए। सभी सभाई, स्टाफ वर्कर के लिए आवश्यक उपकराण यथा गलब्स, फेस, कवर, मास्क, हाथ धोने का साबुन की उपलब्धता सुनिशिद की जाए। विद्यार्थियों दोरा पाठपुस्त के नोटबुक, पेन, भोजन, आधी, एक दूसरे साजहा नहीं किया जाए। यदि आवस्यक हो तो भोतिक दूरी के पालन 6 पिट के दूरी के लिए अधीक बसों को लगाया जाए। जहां तक संभव हो बस पर चलने के समय सभी बच्चों की थर्मल स्क्रीनिंग की जाए। बीना मास्क के किसी को भी बस पर बैठने के अनुमत नहीं दी जाए। दिवार के उचित स्वास्ता संबंधी घोषना प्रमालपत्र अनिवार रूप से प्राप्त किया जाए। दिव्यांग बच्चों के संबंध में सासना देश संख्या 2026, ओबलिक 68-5-2019, दिरांग 22 जनवरी 2020 में दिये गए निर्देशों के अनुसार कारवाही की जाएगी। मध्यान भोजन के संबंध में मिड़े मील भी दोस्तों बनता है। मध्यान भोजन योजना के अंतरगत आच्छादित विद्यालियों में एक निर्दारित COVID-19 प्रोटोकाल के दुशार कारवाही संपादित की जाए। उप्रोग्त सामान प्रोटोकाल के साथ निम्लिखित बिंदू का अनिवार रूप से पालन सुरिशित किया जाए। तथा खादियान भोजबदार्थों को इस्तेमाल करने से पहले अच्छी तरह साप किया जाएगा। भोजन वित्रन से पूर बच्चों को पंक्तिबद रूप से निर्धारी दूरी का अंतराल रखते हुई उनके हाथों को साबन से धुलवाय जाएगा। तथा पूर निर्धारी दस्तान पर उचित दूरी के अंसार बच्चों को पंक्तिबद रूप से बैठा कर भोजन परूसा जाएगा। बच्चों को हाथ धुलवाने के बाद उन्हें किसी कपड़े में पोचने के बजाए हवा में सुखाने के लिए प्रिरित किया जाएगा। अपड़े एप्रेन, हैंड कवर, पोच्चा आदि को भी साबुन से धोकर धूप में सुखाया जाए। मध्यान भोजन योजना के अंतरगत आच्छादित विद्यालों में निर्धारित COVID-19 प्रोटोकाल के अंसवार कारवाही सुरिश्षित किया जाने के सम्मण में विस्तिर निर्धेस मध्यान भोजन प्रादिक्रान द्वार निर्गत किये गए हैं। प्रवासी मध्यूरों के सम्मण में भी दोस्तों आर्डर हुआ है और ये आर्डर है 20 जुलाई 2020 उसके अंसवार्वस में कारवाही होनी है अब यहां पर अभिवावकों से आप से सहमत लेना है तो विद्याले का नाम सबसे उपर यह जो रहेगा सहमत पत्र अभिवावक म निमलिखिस सहमत पत्र पर अनुवार रूप से इसे आप भरा ले आवश्यक क्या है और ये आप इसको बिल्कुल भरा करके नीचे साइन कराईए इसमें लिखा हुआ है कि COVID-19 महामारी एक वैश्यू का आपदा है जिसका मुखता फैलाव आपसी संपरक से होता है इस महामा विभाग के नर्देशों के अनकुरम में विद्याले द्वारा COVID-19 के फैलाव को रोकने के लिए हर संभव प्रयास किये जा रहे हैं कि विद्याले कोई ऐसी गारंटी नहीं लेता कि भविश्य में कोई छात्र छात्रा यम अभिवावक इस वीमारी से संक्रमित नहीं होगा तीसरा अभिवावक यह सुनिशित करेंगे कि उनके बच्चे को विद्याले में आने की तितिको COVID-19 से संक्रमित होने संबंधी कोई लक्षन जैसे सरीर का तापमान, 100 डिग्री फारने हाइट से जाथिक होना, सांस लेने में दिखकत, स्वाद का भाव, खांसी जुकामाद कि कोई लक्षन बिद्मान नहीं है, अभिवावक की इस बात से सहमत हैं कि यह दुपरोक्त COVID-19 के लक्षन में से कोई भी लक्षन बच्चे में पाय जाते हैं, तो बच्चे को विद्याले वो बिल्कुल नहीं भेजेंगे, इसके साथ ही अभिवावकों को यहाभी अउगत कराया जाता है कि विद्याले में बच्चे को भेजना पूरी तरह से स्वैक्षिक है, विद्याले में बच्चे को भेजने से उसको अथो उसके परिवार के सदस्यों को या उसके मित्रों को COVID-19 का संक्रमन होता है, तो इस संबंद में विद्याले की कोई भी जिम्मेदारी नहीं होगी, इसके साथ ही यदि अभिवावकों द्वरा, संबन्धित बच्चों की पूरू के संकरमन के संबंध में कोई तत्थ गोपन किया जाता है तो संबन्धित अभिवावक ही उसके जिम्मेदार होंगे, माता पिता अभिवावक का नाम पता हस्ता अच्छा तो दोस्तों ये पूरी की पूरी गाइडलाइन्स रही जिसमें तमाम बाते हैं इन सब बातों को आपको ध्यान में रखना है और इनके अनुरूप विद्याली व्योस्ता को सुचार रूप से संचादित करना है तो दोस्तों आज के लिए इतना है ये वीडियो ये इन्फरमेशन आपको कैसा लगा तो आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक कर सकते हैं चैनल पर कमेंट कर सकते हैं लेकिन अगर आप डिस्टर नहीं तो आपकर उत्तर प्रदेश के इस खूब सूरत यूटूब च नहींगा हैं